मेरे प्रियस नहीं जन, आज से एक साल पहले भारतिय लोकतंत्र के इतिहास में एक नया स्वर्निम अध्याय जुड़ा, देश में दसकों बाद पूर्ण बहुमत की किसी सरकार को लगातार दूसरी बार जनताने जिम्मेदारी सौपी थी. इस अध्याय को रचने में आपकी बहुत बड़ी भूमी का रही है, ऐसे में आज का यह दिन मेरे लिए अवसर है आपको नमन करने का, भारत और भारतिय लोकतंत्र के प्रती आपकी इस निष्ठा को प्रणाम करने का. यदि सामान्य स्थिति होती, तो मुझे आपके बीच आकर आपके दर्शन का सोभागी मिलता. लेकिन वैश्विक महामारी कोरोना की वज़े से जो परिस्थितियां बनी है, उन परिस्थितियों में इस पत्र के द्वारा आपके चरणों में प्रणाम करने और आपका आशिरवाद लेने आया हूँ. बीते वर्ष में आपके सने सुभाशिष और आपके सक्रिय सहयोग ने मुझे निरन तर एक नई उर्जा, नई प्रेरणा दी है. इस दोरान आपने लोक तंत्र की जिस सामोईक शक्त के दर्शन कड़ाए, वह आज पूरे विश्व के लिए एक मिशाल बन चुकी है. छे साल पहले वर्ष 2014 में आपने देश की जनता ने देश में एक बड़े परिवर्थन के लिए वोट किया था. देश की नीती और रीती बदलने के लिए वोट किया था. उन पाँच वर्षों में देश ने व्यवस्ताओं को जड़ता और प्रस्टाचार के दलदल से बहार निकलते हुए देखा है. उन पाँच वर्षों में देश ने अन्तियोदय की भावना के साथ गरीबों का जीवन आसान बनाने के लिए गवर्णनेंस को परिवर्थित होते देखा है. उस कारकाल में जहां विश्व में भारत की आन, बान, शान बढ़ी वहीं हमारे गरीबों के बैंक खाते खोलकर उन्हें मुप्त गैस कनेक्शन देकर, मुप्त बिजरी कनेक्शन देकर, साउचालय बनवाकर, घर बनवाकर, गरीब की गरीमा भी बढ़ाई. उस कारकाल में जहां सर्जिकल स्ट्राइक हुई, एर स्ट्राइक हुई, वहीं हमने वन रैंक, वन पैंशन, वन नेशन, वन टैक्स, जीएश्टी, किसानों की MSP की बर्सों पुरानी मागों को भी पूरा करने का काम किया. वह कारकाल देश की अनेकों आवशक्ताओं के पूर्ति के लिए समर्फित रहा. वर्थ 2019 में, पिछले वर्ष, आपका आशिरवात, देश की जनता का आशिरवात, देश के बड़े सपनों के लिए था, आशा आखांग्शाओं की पूर्ति के लिए था, और इस एक साल में लिए गए सारे फैसले, इनी बड़े सपनों की उडान है. आज जन जन से जुड़ी, जन मन की जन शक्ति, राष्ट शक्ति की चेतना को प्रद्वलित कर रही है. गत एक वर्ष में, देश ने सतत नए स्वपन देखे, नए संकल्प लिए और इन संकल्पों को सिद्ध करने के लिए निरंतर निर्णे लेकर कदम भी बढ़ाएगे. भारत की इस अईतिहासी यात्रा में, देश के हर कोने से, हर समाज, हर वर्ग और हर व्यक्ति ने बख खुबी अपना दाईत्व निभाया है. सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, इस मंत्र को लेकर आजदेश सामाजिक हो या आर्थिक, वैश्विक हो या आंत्रिक, हर दिशा में आगे बढ़ रहा है. प्रियस नेहिजन, बिते एक वर्ष में कुछ महत्वपूर्ण नेणय जादा चर्चा में रहे और इस वजह से इन उपलब्धियों का स्मृतिबे रहना भी स्वाभावीक है. राष्ट्रि एकता अखंडता के लिए आर्टिकल 370 की बात हो, सदियो पुराने संगर्ष के सुखत परणाम राम मंदिन निर्मान की बात हो, आधुनिक समाज ववस्ता में रुकावट बना ट्रीपल तलाख हो, या फिर भारत की करुणा का प्रतीक नागरिकता संसोधन कानून हो, ये सारी उपलदिया आप सभी को स्मरण है. एक के बात एक हुए इन अइतिहासिक निर्णों के बीच अनेक फैसले, अनेक बरलाव ऐसे भी हैं, जिनोंने भारत की विकास यातरा को नई गती दी हैं, नई लक्ष दिये हैं, लोगों की अपेक्षाओं को पूरा किया है. चीफ अफ डिफेंस स्टाप के पद के गठन ने जहां सेनाओं में समनवय को भड़ाया है, वहीं मीशन गगनियान के लिए भी भारत ने अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं. इस दौरान गरीबों को, किसानों को, महिलाओं, युवाओं को ससक्त करना हमारी प्रात्विक्त आ रही है. अब पियेम किसान सम्मान निधी के दाइरे में देश का प्रतेक किसान आ चुका है. बीते एक वर्स में इस योजना के तहट करीब करीब दस करोड किसानों के खातों में 72,000 करोड रुपे से अधिक राशी जमा कराई गई है. देश के पंद्रा करोड से अधिक ग्रामिन घरों में पीने का शुद्ध पानी पाईप से मिले इसके लिए जल जीवन मिशन शुरू किया गया है. हमारे पचांस करोड से अधिक के पशुधन के बहतर स्वास्त के लिए मुप्त टीका करण का भहुत बड़ा विहान भी चड़ाये जा रहा है. देश के इतिहास में यह भी पहली बार हुआ है जब किसान, खेत मदूर, छोटे दुकानदार, छोटे विपारी और असंगडिक शेत्र के स्रमिक साथियों सभी के लिए 60 वर्स की आयू के बाद 3,000 रुपिये की नियमित मासिक पेंशन की सुविदा सुनिश्चित हुई है मचवारों की सहुलियत बढ़ाने के लिए, उनको मिलने वाली सुविधाएं बढ़ाने और ब्ल्यू एकोनामी को मजबूत करने के लिए विशेश योजनाओं के साथ-साथ अलग से विभाग भी बनाया गया है। इसी तरह व्यापारियों की समस्याओं के समय पर समाधान के लिए व्यापारी कल्यान बौड के निर्मान का निर्णे लिया गया है। आदिवासी बच्चों की शिक्षा को ध्यान में रखते हुई है। हमारी समसद ने अपने कामकाज से दसको पुराना रेकोर्ड तोड़ दिया है। इसी का परणाम है कि चाहे Consumer Protection Act हो, चिटफन कानून में समसोधन हो, दिव्यांगों, महलाओं और बच्चों को अधिक सुरक्षा देने वाले कानून हो, ये सब तेजी से बन पाए हैं। सरकार की नीतियां और निर्णयों की वजह से शहरों और गाउं के बीच जो खाई हैं वो कम हो रही है। पहली बार ऐसा हुआ है, जब गाउं में इंटरनेट का इस्तमाल करने वालों की संख्या, शहर में इंटरनेट इस्तमाल करने वालों से दस प्रतिशत जादा हो गई हैं। देश हित में किये गए इस तरह के एतियासिक कारियों और निर्णयों की सुची बहुत लंबी है। इस पत्र में सभी को वित्तार से बता पाना संभव नहीं। लेकिन मैं अवश्य कहूँगा कि एक साल के कारकाल के प्रत्य एक दिन 2400 घंटे पूरी सजक्ता से काम हुआ है, समवेदन सिल्ता से काम हुआ है, निर्णय लिये गए है। प्रियस नहीजन देश वास्यों की आशाओं आकांशाओं की पूर्ति करते हुए हम तेज गती से आगे बढ़ी रहे थे कि कोरोना वैश्विक महामारी ने भारत को भी खेर लिया। एक और जहां अत्याधुनिक स्वास्त सेवाओं और विशाल अर्थ ववस्ता वाली विश्व की बड़ी-बड़ी माशक्तिया हैं, वहीं दूसरी और इतनी बड़ी आबादी और अनेक चुनोतियों से घीरा हमारा भारत है। कई लोगों ने आशंका जताई थी कि जब कोरोना भारत पूर हमला करेगा, तो भारत पूरी दुनिया के लिए संकट बन जाएगा। लेकिन आज सभी देश वासियों ने भारत को देखने का नजरिया बदल कर रख दिया है। आपने ये सिद्ध करके दिखाया है कि विश्व के सामर्थवान और संपन्न देशों की तुन्ना में भी भारत वासियों का सामुईक सामर्थ और ख्रमता अभुत पूर्वा है। ताली थाली बजाने और दिया जलाने से लेकर भारत की सेनाओं द्वारा कोरोना वार्यस का सम्मान हो। जनता कर्फ्यू या देश्वापी लॉकडाउन के दोरान नियमों का निश्ठा से पालन हो। हर आउसर पर आपने ये दिखाया है कि एक भारत ही स्रेश्ट भारत की गारंटी है। निश्चित तोर पर इतने बड़े संकट में कोई ये दावा नहीं कर सकता कि किसी को कोई तकलीब और असुविदा ना हुई हो। हमारे स्रमिक साथी, प्रवासी मजदूर भाई बहन, छोटे छोटे उद्योगों में काम करने वाले कारीकर, पट्री पर सामान बेचने वाले, रेडी ठेला लगाने वाले, हमारे दुकांदार भाई बहन, लगूद्यमी, ऐसे साथ्यों ने असिमित कष्ट सहा है। इनकी परेशानिया दूर करने के लिए सभी मिलकर प्रयास कर रहे हैं, लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना है कि जीवन में हो रही असुविधा, जीवन पर आफ़त में न बदल जाए। इसके लिए प्रतेग भारतिय के लिए प्रतेग दिशान निर्देश का पानन करना बहुत आवश्यक है। जैसे अभी तक हमने धैर्य और जीवर्ता को बनाए रखा है, वैसे ही उसे आगे भी बनाए रखना है। एक बणा कारण है कि भारत आज अन्य देशों की तुल्ना में जादा समली हुई इस्तिति में है। ये लड़ाई लंबी है लेकिन हम विजय पत पर चल पड़े हैं। और विजय होना हम सबका सामोहिक संकल्प है। अभी पस्चिम मंगाल और ओडिशा में आए अमफान चक्रवात के दोरान, जिस होसले के साथ वहां के लोगों ने थीतियों का मुकाबला किया। चक्रवात से होने वाले नुक्षान को कम किया। वह भी हम सभी के लिए एक बड़ी प्रेना है। प्रियस नहीजन इन परिश्थितियों में आज यह चर्चा भी बहुत व्यापक है कि भारत समेत तमाम देशों की अर्थ व्यवताएं कैसे उबरेंगी। लेकिन दूसरी और यह विश्वास भी है कि जैसे भारत ने अपनी एक जुड़ता से कोरोना के खिलाब लड़ाई में पूरी दुनिया को अचम्बित किया है। वैसे ही आर्थिक शेत्र में भी हम नई मिसाल कायम करेंगे। 130 करोड भारतिय अपने सामर्थ से आर्थिक शेत्र में भी विश्व को चकीती नहीं बलकि प्रेरिद भी कर सकते हैं। आज समय की मांग है कि हमें अपने पैरों पर खड़ा होना ही होगा, अपने बलबूते पर चलना ही होगा और इसके लिए एक ही मार्ग है आत्मनिर्भर भारत। अभी हाल में आत्मनिर्भर भारत अभियान के लिए दिया गया 20 लाग करोड रुपिय का पैकेच इसी दिशा में उठाया गया एक बड़ा कदम है। यह अभियान हर एक देशवासी के लिए हमारे किसान, हमारे स्रमीक, हमारे लगू उद्यमी, हमारे स्टार्ट अप से जुड़े नवजवान सभी के लिए नए अवसरों का दौर लेकर आएगा। भारतियों के पसीने से, परिश्रम से और उनकी प्रतिभा से बने लोकल उत्पादों के दम पर भारत आयात पर अपनी निर्भरता कम करेगा और आत्म निर्भरता की और आगे बढ़ेगा। प्रियस नहीजन बीते छे वर्षों की इस यात्रा में आपने निरंतर मुझ पर आशिरवात बनाये रखा है। बहुत कुछ करना बाकी है। देश के सामने चुनवतियां अनेक हैं, समस्यां अनेक हैं, मैं दिन रात प्रयास कर रहा हूँ, मुझ में कमी हो सकती है, लेकिन देश में कोई कमी नहीं है। और इसलिए मेरा विश्वास स्वयम से ज़्यादा आप पर है, आपकी शक्ति, आपके सामर्थ पर है, मेरे संकल्प की उर्जा आप ही है, आपका समर्थन, आपका आशिरवात, आपका नही है। वैस्विक महामारी के कारण, यह संकट की गड़ी तो है ही, लेकिन हम देश वास्यों के लिए यह संकल्प की गड़ी भी है। हमें यह हमेशा याद रखना है कि 130 करोड भारतियों का वर्तमान और भविश कोई आपदा या कोई विपत्ती तै नहीं कर सकती। हम अपना वर्तमान भी खुद तै करेंगे और अपना भविश भी। हम आगे बढ़ेंगे, हम प्रगधिपत पर दोड़ेंगे, हम विजई होंगे, हमारे यहां कहा गया है कुरुतम में दक्षिने हस्ते, जयो में सब्व्य आहिता, यानि हमारे एक हाथ में कर्म और कर्तव्य है, तो दूसरे हाथ में सफलता सुनिश्चित है। देश की निरंतर सफलता की इसी कामना के साथ मैं आपको पुनह नमन करता हूँ, आपको और आपके परिवार को मेरी हारदिक्षुब कामना है, स्फस्त रहिए, सुरक्षित रहिए, जागरुत रहिए, जागरुक रखिए, बहुत बहुत धन्यवाद। कि अजयत रहिए हैं परिवार के अजयत रहिए, जागरुत बहुत रहिए, जागरुत रहिए, परिवाद।